लूणी विदान सभा शेतर में चुनाव को लेकर रोचक-रोचक मुकाबले हैं पिशली बार भाशपा की उमीदवार है विदायक जोगाराम पतेल है वो इस बार भी उमीदवार है वही महिंद्र विश्नोई कॉंगरिस की ओसे चुनावती दे रहे हैं विदान सभाशेतर वाले महिंदर विश्णोई के पास महिंदर विश्णोई एक जानी मानी और पराम परागत राजनीतिक परिवार से आते हैं इसलिए राजनीती उनके लिए कोई नई नहीं है उनके खून में बहती है महिंदर जी न्यूज इंडिया पर आपका स्वागत है बहुत बहुत भूत दन्यवाद महिंदर जी क्या लग रही है राजनीतिक फिजा लूने में इस बार लोग तीसरी बार हैट्रिक करवाएंगे किसी की या फिर बाजी आपके हाथ तीसरी बार हैट्रिक तो हो ने सकती क्योंभी पेजली वार तो मेरे पिता जी थे फिर दादी को रहा है तो जनता मुझे जो फीडबैक मिल रहा है लोग बाग इस बार युवा शक्ती को जादा तरजी देने की सोच रहे हैं आपके पास क्या फीडबैक है जो अपने भारत के अंदर वोटर से हैं करीब 40% युवा है 35-40% युवा है तो युवा को हर पार्टी मोका दे रही है युवा के साथ समाज है पूरा और आजकल बुजूर को का भी आशिरवाद है युवा के ओपर पूरा बुजूर खुद कहते है युवा को आप आगे पीच आप अपनी नई राजनीती कैसे शेप करेंगे रहूल गांदी जी और असोग जी गलोट और सचीनी पाइलट साहब के नहीं हम आगे बढ़ी रहे हम हमारा पूरा मेहनत कर रहे हैं उनका आशिरवाद हमारे पर रोज बना रहेगा और हम उनके जो नहोंने हमारे पर वि जहां बुझे वो कुछ कहेंगे जो आदेश हो देंगे वह मैं उनके लिए करूँगा और जो उनके सारजनिक काम होंगे वैक्तिकत काम होंगे उनके लिए मैं हजीर और जाहूंगा लूनी जोतपुर से कैमरामें नरेश पारिक के साथ प्रवीन दत्ता न्यूज इंडिया 24-7